Supertet की बेहतरीन तैयारी करने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल एग्ज़ाम डोज।
हेलो गाइस, मैं हूं नितेश और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे लर्निंग चैनल एग्जाम डोज में। तो दोस्तों, जैसा कि कुछ लोगों ने मुझे कमेंट बॉक्स में कहा कि समुद्र के बारे में बताइए, तो उसके लिए आज मैं एक वीडियो लेके आया हूं। एक छोटा सा 20 क्वेश्चन का मॉक टेस्ट है जिसमें हम आपको बताएंगे कुछ सागर और महासागर के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। आज का पहला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? आर्कटिक महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर। और सही आंसर होगा डी, प्रशांत महासागर, जिसे हम पैसिफिक ओशियन भी कहते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन है, सबसे छोटा महासागर कौन सा है? प्रशांत, अटलांटिक, आर्कटिक या हिंद? और सही आंसर होगा सी, आर्कटिक ओशियन। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में किस महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? प्रशांत, अटलांटिक, हिंद या आर्कटिक? और सही आंसर होगा ऑप्शन डी, आर्कटिक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? अटलांटिक महासागर, प्रशांत, हिंद या आर्कटिक? और सही आंसर होगा बी, अटलांटिक महासागर। तो गाइस, पहले सबसे मैं आपको बता दूं कि जो महासागर हैं वो चार हैं, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक और आर्कटिक। पर अब एक और महासागर जुड़ गया है जिसका नाम है साउदर्न। तो अगर आप क्वेश्चन आते हैं तो आपको ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखनी है कि एक महासागर और जुड़ चुका है, और जिन्हें मैं इंग्लिश में पढ़ते हैं Indian Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean और आर्कटिक ओशियन। तो इस क्वेश्चन का आंसर था बी, प्रशांत महासागर। देखते हैं अगला क्वेश्चन, विश्व के चार सबसे बड़े महासागरों में कौन शामिल नहीं है? प्रशांत, अटलांटिक, हिंद या भूमध्य सागर। दोस्तों गौर करिएगा, ये सागर है, महासागर नहीं है।
और राइट आंसर होगा डी, भूमध्य सागर, क्योंकि क्वेश्चन है महासागर का। आगे बढ़ते हैं। मेरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित सबसे गहरा ट्रेंच है? ट्रेंच का मतलब दोस्तों हिंदी में गर्त होता है और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए, प्रशांत महासागर। आगे बढ़ते हैं। क्षेत्रफल के अनुसार महासागरों का सही अवरोही क्रम है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर ध्यान से देखिएगा। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर। प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर, या प्रशांत महासागर, आर्कटिक महासागर, अटलांटिक महासागर या हिंद महासागर, या प्रशांत महासागर, आर्कटिक महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ये अवरोही क्रम है जिसे हम डिसेंडिंग ऑर्डर भी कहते हैं, मतलब बड़े से छोटे की तरफ। तो आपको इसमें से चुनना है कि कौन से बड़े से छोटे क्रम में ऑप्शन सही है, और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रशांत महासागर, फिर अटलांटिक, फिर हिंद, फिर आर्कटिक। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। महासागरों की सर्वाधिक गहराई कितने मीटर में है? चौरानबे सौ अट्ठाईस, तिरानबे सौ चौंसठ, दस हज़ार नौ सौ तिरानवे या ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर। ये भी IMPORTANT QUESTION है जो एग्जाम में आता है, और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर। और यही दोस्तों मेरियाना ट्रेंच की गहराई है जो प्रशांत महासागर में है, जिसके बारे में भी एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, महासागरों की औसत गहराई कितनी है? तैंतीस सौ मीटर, अड़तीस सौ मीटर, तिरालीस सौ मीटर या अड़तालीस सौ मीटर। और सही आंसर होगा दोस्तों बी, अड़तीस सौ मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सर्वाधिक चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट किस सागर महासागर में स्थित है? प्रशांत, अटलांटिक, हिंद या आर्कटिक? सबसे चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट, और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आर्कटिक महासागर में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा महासागर उत्तर अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श नहीं करता है? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर या आर्कटिक महासागर। और इसका सिंपल सा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, हिंद महासागर। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सागर, कौन सा महासागर उत्तर दिशा में एशिया महाद्वीप द्वारा अवरोधित है? प्रशांत, आर्कटिक, अटलांटिक या हिंद? और राइट आंसर होगा डी, हिंद महासागर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा महासागर एक ओर एशिया को तथा दूसरी ओर उत्तर अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श करता है? और इसका सही आंसर होगा बी, प्रशांत महासागर। अगला क्वेश्चन है, उत्तर अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर स्थित है? और सही आंसर होगा सी, प्रशांत महासागर। दोस्तों मैं ऑप्शन बार बार इसलिए नहीं पढ़ रहा हूं क्योंकि उतने ही सागर हैं और बार बार उन्हीं के ऑप्शंस आपको मिलेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आप ये मैप देख रहे होंगे, इसमें आपको एक लाल निशान दिख रहा होगा चारों तरफ, जिसे हम रिंग ऑफ फायर कहते हैं। इसके बारे में भी क्वेश्चन है, आगे देखते हैं। ये है अग्नि वलय, जिसे हम रिंग ऑफ फायर कहते हैं, की उपस्थिति किस महासागर में पाई जाती है? प्रशांत, अटलांटिक, हिंद या आर्कटिक? और सही आंसर इसका होगा ए, प्रशांत महासागर में। नेक्स्ट है, अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग है Mariana Trench, Puerto Rico Trench, Sunda Trench या जावा ट्रेंच? और सही आंसर होगा बी, प्यूर्टो रिको ट्रेंच। मेरियाना हो नहीं सकता क्योंकि वो प्रशांत महासागर में है। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, वर्तमान भूमध्य सागर को किस प्राचीन महासागर का अवशेष माना जाता है? और आपका सही आंसर होगा टेथिस महासागर। तो दोस्तों ये टेथिस महासागर देख के कंफ्यूज मत होइएगा, महासागर जितने मैंने बताए उतने ही हैं। जहाँ पे आज हिमालय है वहाँ से लगभग 5000 करोड़ साल पहले टेथिस सागर हुआ करता था, जिसे हम आज भूमध्य सागर के रूप में जानते हैं। महासागर का वो सिर्फ अवशेष माना जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन जरूर दबाइए, जिससे और लोगों को भी ये जानकारियाँ मिल सके। बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे कम गहरा महासागर कौन सा है? नाम नहीं बोलूँगा बार बार वही, आप देख लीजिए, मैं आंसर बताता हूँ आपको।
और सही ऑप्शन होगा डी, आर्कटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the great ocean trade mark किस महासागर से होकर गुजरता है? हिंद, प्रशांत, उत्तरी अटलांटिक या दक्षिणी अटलांटिक? और सही आंसर होगा सी, उत्तरी अटलांटिक महासागर। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन जो कि इंपॉर्टेंट है। बरमूडा त्रिभुज, जिसे हम इंग्लिश में बरमूडा ट्रायंगल कहते हैं, जिसके बारे में लगभग सभी ने सुना होगा, किस महासागर में अवस्थित है? उत्तरी अटलांटिक, दक्षिण अटलांटिक, उत्तरी प्रशांत या दक्षिणी प्रशांत? और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तरी अटलांटिक महासागर। दोस्तों ये डायग्राम के माध्यम से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये बरमूडा ट्रायंगल है जो कि काफ़ी मिस्टीरियस भी रहा है, बहुत से लोग इसने इसके बारे में सुना भी होगा। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा। और आज के लिए आपका क्वेश्चन है ये, अग्नि वलय रिंग ऑफ फायर की उपस्थिति किस महासागर में पाई जाती है? ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जाके देना है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलेंगे कल एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।